हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel junior college mh board पर। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं 3 months study plan for class 12th board exam 2022। अभी तक आपने कुछ भी पढ़ाई नहीं की है, अगर आप अभी जीरो लेवल पे हो तो बचे हुए 3 महीने में आपको किस प्रकार से स्टडी करना है वो मैं इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ। आगे बढ़ने से पहले यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कर दो और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो आगे बढ़ते हैं। देखो, तो आगे बढ़ने से पहले यही है कि मेरे बारे में छोटा सा इंट्रोडक्शन देना चाहूँगा। तो ये है welcome to my class, myself Aniket Mane. मैं अभी बीटेक कंप्यूटर साइंस में कर रहा हूँ। मैं प्लस वेरीफाइड एजुकेटर हूँ Unacademy के ऐप के ऊपर। Then मेरे को Class 12th में 91% थे महाराष्ट्र बोर्ड से, साइंस साइड में, ठीक है, साइंस स्ट्रीम में। मेरे को, अ, मैं टीचिंग कर रहा हूँ, 23,000 से ज़्यादा, अ, स्टूडेंट्स को पढ़-, पढ़ा भी चुका हूँ यूट्यूब के ऊपर और पढ़ा भी रहा हूँ, ठीक है। मेरे को 2 बार student of the year award मिला है। एंड मेरे टीचिंग एक्सपीरियंस के बारे में बात की जाए तो मेरा टीचिंग एक्सपीरियंस 2, अ, प्लस ईयर्स है। और मैं पिछले 2 साल से Class 11 12 के महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए proper guidance and strategies provide कर रहा हूँ उनकी बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं अपने, अ, strategy की तरफ। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं 3 months study plan of PCMB of physics, chemistry, maths, bio for. साथ ही हम ये भी करेंगे अपना जो इंग्लिश का रहता है, इंग्लिश का और अपना मराठी या फिर हिंदी, ठीक है, इसके बारे में बता दूंगा मैं, ठीक है, for class 12th board exam 2022। ये बेस्ट strategy रहेगी। अगर इस strategy को फॉलो करोगे तो आराम से जितने अभी तक स्टडी, मतलब अभी तक, अ, अपने कुछ भी पढ़ाई नहीं की है और आप, अ, कॉन्फिडेंस के लेवल में बहुत नीचे हो, तो ये वीडियो देखने के बाद आपका 100% जो कॉन्फिडेंस है वो बिल्डअप हो जाएगा और इस strategy को फॉलो करके आप बहुत सही से स्कोर कर पाओगे, ठीक है। ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने, अ, बचे हुए 3-4 महीने में 90 से ऊपर स्कोर किया है, अ, ठीक है, वो जीरो लेवल से स्टडी कर कर, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपके सब्जेक्ट्स कौन से हैं, अभी आपके सब्जेक्ट्स कौन से हैं वो, तो देखो आपके सब्जेक्ट है फिजिक्स, then है आपका केमिस्ट्री, then है मैथ्स, then bio, ठीक है। मैं कॉमन ले रहा हूँ, क-, कुछ लोगों का पीसीबी होता है स्ट्रीम और कंप्यूटर साइंस वगैरह होता है, कुछ लोगों का पीसीएम होता है और, अ, इलेक्ट्रॉनिक्स वैसा, वगैरह ऐसा होता है। कॉमन कैसे रहता है वो उस तरह से मैं आपको बताऊंगा strategy. अब थोड़ा बहुत आप, अब मतलब आपका अगर सब्जेक्ट अलग है तो उस हिसाब से आप थोड़ा बहुत चेंजेस कर लेना, ठीक है। तो पीसीएम भी कॉमन सब्जेक्ट है, तो ये सारे सब्जेक्ट्स होते हैं। उसके बाद, अ, आपके जो लैंग्वेज के सब्जेक्ट होते हैं वो होते हैं इंग्लिश, जो कि कंपलसरी रहता है, और आपका होता है हिंदी या फिर मराठी या फिर संस्कृत या फिर जर्मन, ये सब होते रहते हैं, IT वगैरह। तो को-, मोस्ट कॉमन होते हैं मराठी, हिंदी, वो सब देखेंगे। अब देखो फिजिक्स जो सब्जेक्ट है आपका, उस फिजिक्स के सब्जेक्ट में टोटल चैप्टर्स कितने हैं, 16 चैप्टर्स है, ठीक है, कोई बात नहीं। केमिस्ट्री में कितने चैप्टर्स है, 16।
मैथ्स में कितने चैप्टर है, टोटल 15 चैप्टर्स है, ठीक है। और बायो में कितने हैं, 15। अब ये टोटल जो चैप्टर्स है आपके, ठीक है, पीसीएमबी के, वो कितने हो चुके हैं, टोटल 62 चैप्टर्स है। आपको समझ मतलब आपको ये नोट डाउन करना है कि आपको टोटल 62 चैप्टर्स की स्टडी करनी है, ठीक है। और उन 62 चैप्टर्स में सारे चैप्टर्स आपको फुल स्टडी करने हैं क्या नहीं, क्योंकि आपको पता है ट्वेंटी फाइव परसेंट आपका सिलेबस जो है वो रिड्यूस हो चुका है। तो ट्वेंटी फाइव मतलब परसेंट रिड्यूस सिलेबस में ऐसे भी चैप्टर्स है जो कि कंप्लीटली बहुत डिलीट हो चुके हैं। बायो के लगभग ऐसे 3-4 चैप्टर है जिसमें से 90 मतलब चैप्टर पूरा डिलीट है, सिर्फ एक पार्ट है, ठीक है। उस तरह से मैथ्स में भी है, कुछ मैथ्स के चैप्टर्स में पूरे एक्सरसाइज को डिलीट किया गया है। फिजिक्स में भी कुछ ऐसे चैप्टर्स है, इलेक्ट्रो मैग्नेटिक मटेरियल्स, देखो ये चैप्टर्स है, मैग्नेटिक मटेरियल्स का बहुत पार्ट डिलीट किया गया है, सिर्फ एक आपको डेरिवेशन है वो करना है, बाकी बहुत मतलब सारे चैप्टर्स में से रिड्यूस किया गया है। तो मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि सिक्सटी सिक्सटी टू चैप्टर्स है और आपको वो मतलब आप सोच रहे होंगे कि 62 चैप्टर बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन उन चैप्टर्स में भी आपको क्या करना है, 62 चैप्टर्स में से अगर सिक्सटी टू, सिक्सटी टू चैप्टर्स है उसमें से अगर आप टोटल 45 भी चैप्टर्स कर लोगे, ठीक है, तभी आप स्कोर कर सकते हो हंड्रेड मतलब हंड्रेड परसेंट मतलब हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड स्कोर कर सकते हो। आप बोलोगे कैसे, आपको पता है ना कि सपोज मैथ्स के 10 चैप्टर है, तो 10 चैप्टर में से आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं 102 मार्क के, ठीक है। सपोज आपके मैथ्स में है टोटल 15 चैप्टर्स, 15 चैप्टर्स में से आपको 102 मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं विथ ऑप्शन। मतलब आपको पता होता पता है कि आपके क्वेश्चन पेपर में ऐसा क्वेश्चन होता है कि 5 में से 3 को सॉल्व करो, ठीक है, 5 में से 3 को सॉल्व करो, 10 में से 5 को सॉल्व करो, इस टाइप के क्वेश्चन होते हैं। अगर 5 में से 5 को सॉल्व करोगे तो मतलब टोटल जो पेपर होगा आपका वो 102 मार्क का हो जाएगा। और मेन पेपर कितना होता है आपका मैथ्स का, मेन पेपर होता है 80 मार्क्स का। तो 80 मार्क्स का जो क्वेश्चन होते हैं वो, तो वो टोटल कितने चैप्टर से उठाए जाते हैं, वो लगभग टोटल 10 टू 12 चैप्टर से उठाए जाते हैं। तो इस हिसाब से अगर आप आ, सोचोगे तो टोटल आपको 45 से लेके 50 तक चैप्टर्स आपको मेनली स्टडी करने हैं अगर आपको सही से स्कोर करना है। जो जो चैप्टर का वेटेज हाई है, मतलब हाई वेटेज मतलब उस चैप्टर से मैक्सिमम क्वेश्चन Board Exam में पूछे जाएंगे, उस चैप्टर को आपको सबसे पहले करना है, ठीक है। किस तरह से करना है वो भी सब बताने वाला हूं, तो ताकि वीडियो को लास्ट तक सही से देख लो, बहुत बड़ा वीडियो नहीं है, ठीक है, छोटा ही वीडियो है। तो किस तरह से करना है वो भी बताने वाला हूं। तो सबसे पहले एक बात याद रखना, जो चैप्टर हाई वेटेज का है, हाई वेटेज का मतलब सपोज ये देखो फिजिक्स में देखो रोटेशनल डायनामिक्स वगैरह है, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स है, तो सबसे ज्यादा क्वेश्चन किस चैप्टर से पूछे जाएंगे उसको सबसे पहले कर लो। आप बोलोगे कि वो हमको कहाँ मिलेगा कि कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चन आने वाले हैं, ऑलरेडी मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है, पेपर पैटर्न कैसा है, ठीक है, इस चैनल के ऊपर ही आपको मिल जाएगा, junior college mh board के ऊपर। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लेना, आ, मेरा प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, ठीक है, वहां जाके देख लेना, ये ये वीडियो होने के बाद देख लेना, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यही, मतलब आप मतलब सबसे पहले कंफ्यूज क्या हो गए कि मेरे को 62 चैप्टर्स करने हैं। मैंने बोला 62 चैप्टर नहीं करने हैं, 62 में से थोड़े ही चैप्टर आपको करने हैं, थोड़े मतलब लगभग 45 से 50 के अराउंड चैप्टर्स करने हैं, ठीक है। फिर भी मैं बोलूंगा आपको 62 में से 60 कर लेना, क्योंकि पॉसिबल है अभी। अब वो 62 चैप्टर्स किस तरह से करने हैं वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ, यहाँ तक किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब ये तो हो गया भाई पीसीएमबी का चैप्टर 62। अभी हमारे लैंग्वेज के सब्जेक्ट है इंग्लिश और मराठी और हिंदी। अब देखो ऑलरेडी आपने बहुत लेट कर दिया है, अभी आप स्टार्ट करने वाले हो नवंबर से अपनी पढ़ाई सही से। तो आप क्या करना, आप ये जो चैप्टर, ये दो चैप्टर, ये जो दो सब्जेक्ट है वो आपको खुद को करने हैं, किस प्रकार से करने हैं वो भी बता दूंगा, ठीक है। खुद से मतलब इसके वीडियो देखने की जरूरत नहीं है यार, मतलब इंग्लिश और मराठी के लेसन्स के वीडियोस इतना देखने की जरूरत नहीं है, आप सेल्फ स्टडी से भी ये जो सब्जेक्ट्स है वो आराम से अच्छी मार्क्स स्कोर कर लोगे, ठीक है। अब ये तो हो गया सब्जेक्ट्स के बारे में। अब बात आती है कि भाई मेरे को आज से लेके मेरे एग्जाम तक मेरे पास कितने दिन हैं। तो टोटल अगर आप आज से देखोगे 12 नवंबर से, आज 12 नवंबर है, ठीक है। कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं कि वो वीडियो लगभग पाँच दस दिन बाद देख रहे हैं, कुछ ऐसा हो सकता है कि जो बीस नवंबर को देख रहे हैं या फिर दिसंबर में दिसंबर में भी ये वीडियो देख रहे होंगे। तो आप क्या कर लेना, उस तरह से शेड्यूल को मैच कर लेना और थोड़े चैप्टर्स कम कर लेना, ठीक है। क्योंकि अभी देखो लास्ट ऑप्शन यही है कि इस वीडियो को फॉलो करना है, इस इस शेड्यूल को सही से स्टडी प्लान को फॉलो करना है, ठीक है। अगर आप ट्वेल्व नवंबर से ट्वेंटी फरवरी 2022 तक देखोगे तो आपके पास टोटल हंड्रेड डेज, ठीक है, टोटल हंड्रेड डेज। आपकी Board Exam कब होगी? आपकी Board Exam फरवरी के लास्ट वीक में होगी, ठीक है, ऑफलाइन। और ये भी प्रोबेबिलिटी है कि थोड़ी सी एग्जाम आगे जा सकती है, क्योंकि रेगुलर अगर आप देखोगे कि ट्वेल्थ की एग्जाम कब होती है और टेंथ की, ट्वेल्थ की एग्जाम फरवरी के लास्ट वीक में स्टार्ट होती है, स्टार्ट होती है, होती नहीं है कंप्लीट, फरवरी और मार्च में होती है। और क्लास टेंथ की आपकी Board Exam कब हुई थी? मार्च में हुई थी, ठीक है। तो इसी इस हिसाब से अब हम मान लेते हैं कि हमारे पास ट्वेंटी फरवरी तक का टाइम है, और जो आपको अगर सपोज एग्जाम थोड़ी आगे जाएगी तो आप जो टाइम बचेगा वो आप एज अ बोनस ले लेना और उसमें आपका रिवीजन वगैरह और कुछ बचा है वो कर लेना, ठीक है। तो टोटल हंड्रेड डेज है। अब इन टोटल हंड्रेड टेन हंड्रेड डेज को किस तरह से आपको यूज करना है वो अब हम देखते हैं, ठीक है। तो मैं नेक्स्ट स्लाइड ले रहा हूं, इस, इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लेना क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपको इस साइड में दिख जाएगा, इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लेना। स्क्रीनशॉट लेने के बाद मैं नेक्स्ट चलता हूं, देखो, ठीक है, नेक्स्ट। अब देखो जो हंड्रेड डेज है उसका प्लानिंग क्या होना चाहिए आपका, तो हंड्रेड डेज का इन शॉर्ट हंड्रेड डेज का प्लान क्या होना चाहिए, ठीक है।
मेन आपका गोल ये होना चाहिए कि आपको 62 चैप्टर्स कंप्लीट करने हैं 62 डेज में। आप बोलोगे कि क्या है यार, एक दिन में एक चैप्टर कैसे कवर कर लेंगे हम? तो एक दिन में एक चैप्टर किस प्रकार से करना है वो भी मैं नेक्स्ट स्लाइड में बता रहा हूँ, ठीक है, बहुत सिंपल वर्ड्स में, ठीक है। एक चैप्टर एक दिन में होता है आराम से, किस तरह से करना है वो भी बता दूंगा। थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ेगा क्योंकि अब अब नवंबर में स्टार्ट करने वाले हो, दिन के 10-12 घंटे तो पढ़ाई करनी होगी आप, ठीक है। तो देखो 62 चैप्टर्स इन 62, 62 डेज, तो 100 में से 62 डेज हमको निकालने हैं 62 चैप्टर्स के लिए। पीसीएमबी के मैंने बोला कि 62 में से 62 करने हैं क्या कंपलसरी? नहीं, 50, 45, 50 भी कर लोगे तो आउट ऑफ आउट स्कोर कर लोगे, लेकिन आपके मतलब प्लस पॉइंट के लिए आप 62 चैप्टर्स कर लेना, क्योंकि बेनिफिशियल रहेगा कि 10 में से अगर 8 पूछे जाए, 7 पूछे जाए, तो 10 में से 10 अगर आते हैं तो सही रहेगा ना, तो 62 में से 60 कर लेना। अब 100 डेज थे आपके पास, उसमें से 62 डेज चले गए, तो आपके पास कितने डेज बचे? 38 डेज बचे, ठीक है। अब देखो आपके पास 38 डेज है, ठीक है। उसके बाद भाई पीसीएमबी, ये 62 चैप्टर्स कौन से सब्जेक्ट के थे? ये थे आपके पीसीएमबी के। और आपका अभी भी सब्जेक्ट बचता है अपना इंग्लिश और मराठी या फिर हिंदी। तो जो इंग्लिश और जो मराठी या फिर हिंदी होगा उसके लिए आपको 10 दिन देना है, मैक्सिमम 10 दिन। और इस 10 दिन में आपको सारा जो है इंग्लिश और मराठी का वो कंप्लीट करना है। इंग्लिश का ग्रामर, इंग्लिश का एप्रिसिएशन ऑफ पोएम्स, और साथ ही जो पोएम्स है उसको रीड कर लो, और उसके बाद राइटिंग स्किल्स कर लो। जो बता रहा हूँ उसको नोट डाउन करो, क्योंकि हमने भी किया था, इसकी वजह से हमको 91% परसेंट मिले थे, ठीक है। मेरे को सारे सब्जेक्ट्स में 90 से ऊपर थे मार्क्स ट्वेल्थ में। मराठी में क्या करने का, मराठी में मैंने बता दिया है सब कुछ, और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगी प्लेलिस्ट की, वहाँ पर देख लेना। तो हिंदी का, सिर्फ हिंदी का नहीं बताया है, इंग्लिश का भी और मराठी का भी आपको वो रसग्रहण वगैरह रहता है उसको करना रहता है, भावार्थ वगैरह, तो उसको कर लो। ये सारा आपको 10 दिन में ख़त्म करना है, कुछ भी करके आराम से हो जाएगा 10 दिन में, ठीक है। और एक प्लस पॉइंट कि इंग्लिश का दो, मतलब एक पोएम और एक प्रोज डिलीट हो चुका है रिड्यूस सिलेबस के अनुसार, मराठी का भी रिड्यूस हो चुका है, तो आपको ये प्लस पॉइंट है कि मतलब डायरेक्टली चैप्टर्स और पोएम्स को हटा दिया है, ठीक है, मराठी में भी और इंग्लिश में भी और हिंदी में भी। तो ये प्लस पॉइंट हो गया। तो इसको 10 दिन में कैसे भी करके कंप्लीट करो सही तरीके से, ठीक है, हो जाएगा, आराम से हो जाएगा। कुछ कुछ स्टूडेंट्स लोग ऐसे होते हैं कि पीसीएमबी का पूरा साल भर करते हैं, 4 से 5 दिन में ये जो लैंग्वेज के सब्जेक्ट होते हैं उसको कवर कर लेते हैं, और उस उस सब्जेक्ट में 80-90 से ऊपर मार्क्स स्कोर करते हैं आराम से, 4-5 दिन स्टडी करके। सिर्फ क्या करना है वो इंपॉर्टेंट है, पूरा मतलब जो बचे हुआ टाइम है ना उसको किस तरह से यूटिलाइज करना है। आ, पर मतलब सब्जेक्ट है आपका इंग्लिश, उस पूरे इंग्लिश सब्जेक्ट में पूरा क्या करना, मतलब पूरा नहीं करना है, बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सिर्फ कितना करना है आपको, ताकि आपको वही बोर्ड एग्जाम में आएगा और वही आपको अच्छे मार्क्स स्कोर कर लेगा, वही आपको करना है। और वो ऑलरेडी मैंने बता दिया है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, वहाँ जाके मेरे इंग्लिश के और मराठी के दो वीडियोज है देखो strategy के, वो देख लेना, ठीक है। तो देखो अब 38 डेज थे हमारे टोटल 100 से 100 में से 62 चले गए, 62 चैप्टर्स को कंप्लीट करने के लिए। अब एक बात कैसे करना है वो भी बताने वाला हूँ, ठीक है। सिक्सटी टू डेज को 62 डेज में कंप्लीट, देन टेन डेज चले गए अपने मराठी और इंग्लिश हिंदी के लिए। अब टेन थर्टी एट में से टेन गए, ट्वेंटी एट डेज अब बचते हैं। अब उन ट्वेंटी एट डेज में आपको किस तरह से यूटिलाइज करना है देखो, ठीक है। तो ये सब देखो आपका पीसीएमबी का भी सिलेबस हो गया कंप्लीट स्टडी करके, और मैथ्स अपना इंग्लिश मराठी के भी हो गया। अब स्टडी करने के बाद सिर्फ स्टडी करना इंपॉर्टेंट नहीं है, उसका रिवीजन भी होना चाहिए कि भाई मैंने ये पढ़ा था मतलब लास्ट मंथ, ठीक है, तो उसका रिवीजन भी करना चाहिए ना आपको कि क्या क्या पढ़ा था मैंने, क्या क्या डेफिनेशन किए थे वो सब। तो उन सब के लिए आपको देखो पीसीएमबी का और इंग्लिश मराठी का जो रिवीजन है उसके लिए आपको दस दिन देने हैं, पूरा रिवीजन करना है दस दिन के अंदर। और देखो अभी आपने सिलेबस किया है, ठीक है, आप बोलोगे कि दस दिन काफ़ी नहीं है, काफ़ी क्यों है वो बता देता हूँ। देखो बाकी के लोग क्या करेंगे कि पूरा मतलब पूरा साल भर पढ़ेंगे। सपोज एक स्टूडेंट है जिसने जून में पूरा ये चैप्टर रोटेशनल डायनामिक्स कंप्लीट किया था, अब जून से लेके उस अब नवंबर चल रहा है, तो नवंबर में उसको ये याद होगा क्या चैप्टर, ये अपना रोटेशनल डायनामिक्स नहीं। और आप आप कब आप कब करने वाले हो नवंबर दिसंबर में, तो दो मतलब दो महीने में आप करोगे उस चैप्टर को, तो दो से तीन दो से तीन महीने आपको वो चैप्टर सही से याद रहेगा ना। तो आपको एक बेनिफिट भी है कि आप कम टाइम में कर रहे हो, इसलिए आपको वो लॉन्ग टाइम तक मतलब दो से तीन महीने तक वो सही से याद रहेगा। तो इसलिए आपको टेन डेज सफिशिएंट है सारा रिवाइज करने में के लिए, क्योंकि आपने अभी अभी किया है उसको, अभी अभी आपने वो पीसीएमबी के चैप्टर्स खत्म किए हैं स्टडी करके दो महीने में। सिक्सटी डे सिक्सटी डेज मतलब दो महीने, और बचे हुए एक महीने में क्या करना है वो भी बता दूंगा मैं, ठीक है। देखो यहाँ तक आपका दो महीने में ना सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा दो महीने में, यस, दो से ढाई महीने पकड़ लो, ढाई महीने में आपको सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। ढाई महीने के बाद आपको और जो ढाई महीना है उस मतलब आधा महीना है, आधा महीने में आपको क्या करना है, ये जो पीसीएमबी का रिवीजन है वो सारा कर लेना है, इंग्लिश मराठी का भी रिवीजन करना है, पढ़ाई में नहीं बोल रहा हूं मैं, जो स्टडी किया उसको रिवाइज करना है, सिर्फ इतना ही। अब बात आती है कि जो बच्चा देखो ट्वेंटी एट डेज थे, उसमें से दस दिन हमने दिए रिवीजन को। अब रिवीजन होने के बाद जो बचे हुए अब देखो एटीन डेज बच गए। अब उन एटीन डेज में आपको देखो कॉलेज में रहता है, कॉलेज में क्या रहता है ये ये बाद में देखेंगे कॉलेज का। अब एटीन डेज में आपको दस दिन देने हैं मॉडल क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। मॉडल क्वेश्चन रहते हैं, देखो Board Exam का जो पेपर पैटर्न रहता है उसके अनुसार मॉडल क्वेश्चन पेपर रहता है, उसको आपको सॉल्व करना है। जो भी आपने स्टडी किया, एक बार स्टडी किया सारे चैप्टर, स्टडी करने के बाद आपने रिवीजन भी कर लिया दस दिन में। अब रिवीजन वो सब स्टडी और रिवीजन होने के बाद आपको क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना है, मतलब क्वेश्चन पेपर लेना है, एक आंसर आंसर शीट लेनी है, क्वेश्चन पेपर लेके उस आंसर शीट को एज अ बोर्ड एग्जाम की तरह तीन घंटे में जो आपका टाइम होता है उस तरह से उसको सॉल्व करना है। तो मॉडल पेपर्स को सॉल्व करना है सभी सब्जेक्ट का, physics, chemistry, maths, bio, English, Marathi, सभी सब्जेक्ट्स का। कितने डेज में? आठ डेज में। पीसीएमबी चार सब्जेक्ट, ठीक है, चार हो गए। उसके बाद मराठी और इंग्लिश छह दिन हो गए। दो दिन जो बचते हैं वो क्या कर लेना आप कि आपका कुछ मतलब रिवीजन रह गया उसके लिए आप दो मतलब प्लस का पॉइंट ले सकते हो, या फिर आप बोल सकते हो कि पेपर का एनालाइज करके मतलब और कुछ ज़्यादा क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो, तो इसके लिए दो प्लस के दो दिन है। आप मेरे को बताओ कि 18 डेज में से अठारह दिन थे, उसमें से आठ दिन हमने क्या किए, क्वेश्चन प्रैक्टिस किया, पेपर जो पेपर था बोर्ड एग्जाम का उस टाइप के जो पेपर ले लिए हमने और उसका प्रैक्टिस कर लिया। अब बचे हुए जो दस दिन है, बचे हुए जो दस दिन है वो आपको नहीं मिलेंगे, ठीक है, बचे हुए दस दिन नहीं मिलेंगे। क्यों? क्योंकि आपके जो प्रीलियम एग्जाम होंगे आपके स्कूल में, स्कूल नहीं आप कॉलेज के हो, ठीक है, आपके कॉलेज में प्रीलियम्स के एग्जाम होंगे, प्रीलियम्स को हम बोलते हैं पूर्व परीक्षा, ठीक है, और प्रैक्टिकल्स के एग्जाम होंगे, वो सब होंगे आपके दस बारह दिन में, ठीक है। दस दिन आप मान के चलो, दस दिन में आपके प्रीलिम्स के एग्जाम होंगे, प्रैक्टिकल के एग्जाम होंगे, तो इसमें आपके दस दिन जाएंगे, तो उसको आपको दस दिन का प्लान मतलब उसको आपको मान ही लेना है कि आपके प्रीलिम्स है और आपके प्रैक्टिकल एग्जाम से। यस, अब तो यहाँ तक किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि जो हंड्रेड डेज का प्लान था वो किस तरह से था। अब इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लो और वीडियो को अभी तक भी लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना, क्या कर रहे हो, ठीक है, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो। और अब 62 चैप्टर्स 62 डेज में किस तरह से कंप्लीट करनी है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। यस, ले लिया स्क्रीनशॉट। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब देखो, अब बात आती है पीसीएमबी Study Plan की कि एक चैप्टर को एक दिन में किस तरह से कंप्लीट करना है। आप बोलोगे कि भाई एक दिन बहुत कम है, एक दिन बहुत कम है एक चैप्टर को कंप्लीट करने के लिए, हमको दो दो तीन तीन दिन को भी चैप्टर चैप्टर समझने के लिए हमको दो दिन लगते हैं। कोई बात नहीं, अब आपको याद रखना है कि अब ज़्यादा समझने के मतलब समझने के लिए इतना ये मत करो कि मेरे को समझ नहीं आ रहा है फिर भी मैं लेक्चर देखूंगा, समझ में नहीं आ रहा है फिर भी मैं लेक्चर देखूंगा, क्योंकि अब ऑलरेडी आपका टाइम बहुत चला गया है। अब क्या करना है Study Plan में बताने वाला हूँ, उसको सही से देखो। पहला आपका गोल होना चाहिए कि एक चैप्टर को one one chapter in one day, एक चैप्टर को एक दिन में कंप्लीट करना है, वो आपका गोल होना चाहिए। किस प्रकार से करना है वो भी मैं आपको बता दूंगा। देखो चैप्टर है, ठीक है, कोई भी चैप्टर है, वो आप क्या करते हो कि उसका लेक्चर देखते, मतलब लेक्चर देखते हो, स्कूल में कॉलेज में लेक्चर होता है एक चैप्टर के लगभग लगभग मैं बता रहा हूं, एक चैप्टर एक चैप्टर है रोटेशनल डायनामिक्स, तो उस चैप्टर के लेक्चर कितने होते हैं, दस से बारह लेक्चर होते हैं। एक लेक्चर, एक तो मतलब एक लेक्चर दो लेक्चर में तो चैप्टर नहीं होता कवर, कवर तो, आ, तो दस से बारह लेक्चर होते हैं। लेकिन एक सीरीज होता है, एक सीरीज क्रैश कोर्स की तरह, ठीक है, आपको आ, सुनना सुना होगा आपने, एक सीरीज होता है क्रैश कोर्स की तरह जिसको हम बोलते हैं वन शॉट। तो वन शॉट में क्या किया जाता है कि जो भी चैप्टर है, ठीक है, पूरा उस पूरे चैप्टर को एक घंटे में या फिर एक लेक्चर में पूरे कॉन्सेप्ट, जो भी लेक्चर में कॉन्सेप्ट है उनको लिया जाता है, उनको पढ़ाया जाता है, और जो भी फॉर्मूलाज है उस चैप्टर में, रोटेशनल डायनामिक्स हो कोई भी चैप्टर हो, उस चैप्टर, उस फॉर्मूला, उस उन कॉन्सेप्ट को एक ही लेक्चर में कवर किया जाता है। तो क्या होगा, आपको क्या करना है, watch one shot lectures, one shot lectures आपको देखने हैं। वन शॉट लेक्चर्स मतलब एक चैप्टर एक लेक्चर में कंप्लीट किया जाता है, ठीक है। क्योंकि ये अभी देखो आपके पास टाइम नहीं है, आप ये सोचोगे कि भाई मैं दस चैप्टर, एक चैप्टर का दस दस लेक्चर देखूंगा, तो आप ही सोचो आप क्या कर रहे हो, ठीक है। ऐसा करोगे तो मैक्सिमम चार से पांच चैप्टर आपके कवर होंगे तीन महीने में। और आप ही बताओ मेरे को, चार से पांच चैप्टर हर सब्जेक्ट के अगर आप करोगे तो टोटल हो गया आपके बीस से पच्चीस चैप्टर। सिक्सटी चैप्टर में से बीस से पच्चीस चैप्टर आप करोगे तो कितना स्कोर कर पाओगे मेरे को बता दो, ठीक है। बाद में चैट में, इसमें कमेंट में बताओ या फिर लाइव चैट में बता दो। यस, अभी हम ये लाइव वीडियो नहीं है, मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है। रिकॉर्ड इसलिए कर रहा हूँ कि ये थोड़ा वीडियो छोटा हो जाए ताकि आपको भी बेनिफिट रहे। तो देखो वन शॉट लेक्चर्स देखने हैं। अब वन शॉट जो लेक्चर पढ़ाए पढ़ाए जाएंगे आपको, वो देखते देखते आपके नोट्स, आपको नोट्स भी बनाने हैं। ऐसा नहीं करने का कि लेक्चर देखने का, लेक्चर देखने के बाद आप लेक्चर को रिपीट करने का और नोट्स लिखने का, ऐसा नहीं। लेक्चर देखते देखते ही आपको नोट्स को लिखना है। यस, नोट्स को तभी लिखना है। अब आप बोलोगे कि हमको ये वन शॉट के लेक्चर्स कहाँ पर मिल जाएंगे? यस, तो कोई बात नहीं, Unacademy और हम और मैं आपके हम आ, मैं आपके साथ हूँ, Unacademy आपके साथ है, तो हम लोग जल्दी ही वन शॉट लेक्चर्स अवेलेबल करेंगे इस चैनल के ऊपर, ठीक है। अजय सर हो, ठीक है, फिजिक्स के लिए, अंजलि मैम हो वो भी, और शफाक मैम हो जो कि आपको इंग्लिश पढ़ा रही है, या फिर प्रज्योत सर हो, या फिर आपके राहुल सर हो, ठीक है, अकाउंट्स के, वो हम मतलब ये सब आपके जो टीचर्स लोग हैं वो वन शॉट लेक्चर्स, जैसे ही उनका सिलेबस जो है पूरा सिलेबस जो कंप्लीट हो जाएगा वो जल्दी से ही जल्दी ही वन शॉट के जो लेक्चर्स है वो स्टार्ट कर देंगे। अजय सर फिजिक्स के करेंगे, अंजलि मैम बायो के करेंगे, और शफाक मैम अपने इंग्लिश के करेंगे, और बाकी की जो Educators हैं वो अपने अपने लेक्चर स्टार्ट करेंगे वन शॉट, ठीक है। कब करेंगे? जब उनका सिलेबस हो जाए, ठीक है, जल्दी ही करेंगे। तो वन शॉट आपको लेक्चर्स यहाँ पर मिल जाएंगे आराम से, तो वो कर लेना आपकी पूरे लेक्चर में, एक लेक्चर में वो आपका सारा कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो जाएगा कि भाई इस चैप्टर में क्या है।
तो देखो एक बार लेक्चर देखने के बाद आपको हंड्रेड परसेंट चैप्टर कवर नहीं होगा, मतलब होगा कोई तो ऐसे स्टूडेंट्स होगा जो कोई ब्रिलियंट होगा और उसका हो पाएगा, लेकिन मैक्सिमम लोग कितने, मतलब अभी देखो आपने अभी तक पढ़ाई भी स्टार्ट नहीं की है तो आप एवरेज ही होंगे, ठीक है, क्योंकि अगर आप टॉपर होते तो पहले ही पढ़ाई स्टार्ट कर दी होती, ठीक है। अभी देखो वीडियो मेरा, मैं यही आ, ये करूंगा कि मेरा वीडियो जिसने अभी तक पढ़ाई स्टार्ट नहीं किया है वही देख रहा है। टॉपर लोग अगर आप देख रहे हो तो आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। टॉपर लोग अभी पढ़ाई ही कर रहे होंगे, ठीक है। तो देखो आ, मैं क्या बता रहा था कि आ, पूरा आपको ये सब करना है, वन शॉट लेक्चर्स आपको सही तरीके से करने हैं, ओके। वो करने के बाद आपको आ, बता दिया जाएगा कि किस प्रकार से अपनी स्टडी होनी चाहिए, ठीक है। ये हो गया, एक बार वन शॉट देख लिए और वन शॉट के लेक्चर्स अवेलेबल हो जाएंगे जल्दी से ही। नेक्स्ट अब बात अब बात बा, बात आती है कि भाई आप वन शॉट देख लिया तो मेरे को फुल चैप्टर समझ में नहीं आया, तो क्यों आपको पता है क्योंकि दस लेक्चर का कंटेंट आपको एक लेक्चर में प्रोवाइड किया जाएगा तो आपको थोड़े बहुत डाउट्स रहेंगे, ठीक है। सौ परसेंट में से आपको लगभग सेवेंटी एटी परसेंट चैप्टर समझ में आ जाएगा, ठीक है, कि उस चैप्टर में है क्या, ओके। वो आने के बाद जो बचा हुआ ट्वेंटी थर्टी परसेंट चैप्टर है ना, वो आपका आपको समझना है और आपका थोड़ा कॉन्फिडेंस बिल्डअप करना है कि भाई ये चैप्टर मेरे को समझ में आ गया। एक बार चैप्टर समझ में आता है ना तो कॉन्फिडेंस बिल्ड बिल्डअप होता है कि इस चैप्टर के ऊपर जो भी क्वेश्चन आएंगे वो मैं आराम से कर लूंगा, ठीक है, इस टाइप के। तो ये हो गया कि लेक्चर देख लिया, अब थोड़े बहुत जो डाउट्स रह गए या फिर आप बोलोगे कि थोड़ा समझ में नहीं आया, तो उसके लिए क्या करना है, जो नोट्स निकालने हैं उसको रीड करना है। अब देखो लेक्चर देखते देखते तो नोट्स तो निकाल लोगे ना, तो उसको रीड करना है। और साथ ही टेक्स्ट बुक जो दिया है आपका महाराष्ट्र बोर्ड का जो टेक्स्ट बुक है उसको भी दो टाइम्स, उस चैप्टर को दो टाइम्स रीड करना है, एक टाइम नहीं करना, दो टाइम करना है, क्योंकि दो टाइम्स करोगे तो आपको ही बेनिफिट होगा, जो कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है वो क्लियर हो जाएंगे खुद सेल्फ स्टडी से, ठीक है। ये हो गया। यहां तक तो क्या हो जाएगा कि यहां तक यहां तक आपको आपका चैप्टर के ऊपर एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाएगा कि ये रोटेशनल चैप्टर है, रोटेशनल डायनामिक्स में ये एक फर्स्ट चैप्टर का ही बात कर रहा हूँ, या फिर मैथमेटिकल लॉजिक, या फिर ये अपना पाइथागोरस वगैरह, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन चैप्टर है, या फिर रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिजम्स बोल सकते हो आप, इस तरह से। तो उस चैप्टर का मेरे को एक आइडिया आ गया कि इस चैप्टर में क्या क्या है, आ, मेरे को फॉर्मूला भी पता चल गए, वो फॉर्मूला मैंने नोट डाउन के लिए कर लिए नोट्स में। तो एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाएगा कि मेरे को ये चैप्टर आता है, इस चैप्टर में क्या क्या कंटेंट है मेरे को पता चल गया है। मैं मैं मेरे को पहले पता भी नहीं था कि ये चैप्टर मेरे को पढ़ना है और उस चैप्टर में क्या क्या है। एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो गया और कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए अच्छी तरह से। अब ये सब होने के बाद आपको करना है उस चैप्टर का एक्सरसाइज।
एक्सरसाइज के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप बोलोगे कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहाँ मिलेंगे, मैं दिसंबर मंथ से या फिर नवंबर होने के बाद या फिर नवंबर के एंड से या फिर दिसंबर से मैं आपको खुद प्रोवाइड करूंगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैनल के ऊपर। हर फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट डेरिवेशंस, आपको पता है ट्वेल्थ में हो डेरिवेशंस के बारे में तो पता होगा फिजिक्स केमिस्ट्री के, फिजिक्स के मैक्सिमम तो डेरिवेशंस करने हैं। एक बार एक्सरसाइज के क्वेश्चन सारे नहीं करने हैं, जो भी इंपॉर्टेंट लगते हैं वो करने हैं। एक्सरसाइज के न्यूमेरिकल्स करने हैं, साथ ही सॉल्व जो प्रॉब्लम्स होते हैं फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स, मैथ्स में, बायो में नहीं होते solve problem, physics chemistry maths में जो सॉल्व प्रॉब्लम्स होते हैं उनको सही तरीके से करना है, ठीक है। यहाँ तक तो किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब यहाँ तक हो गया आपका लग, देखो यहाँ तक भी आपने कर लिया ना, आपका श्योर है कि आपका 80% सिक्योर है, 70 से 80% आपने यहाँ तक सभी कर लिया है। अब बात आती है कि बचा हुआ किस तरह से करना है। देखो 70 क्या आप 85 तक भी आपने कर लिया है, देखो 85% तक, क्योंकि एक्सरसाइज से क्वेश्चन आता है। टेक्स्ट बुक का भी आप एक्स्ट्रा कर लो, क्योंकि देखो कैसा रहता है ना, टेंथ तक तो मैक्सिमम क्वेश्चन एक्सरसाइज से आते हैं, लेकिन ट्वेल्थ के Board Exam में मैक्सिमम क्वेश्चन एक्सरसाइज से नहीं आते, वो आते हैं टेक्स्ट बुक के अंदर से मैक्सिमम। तो ऐसा नहीं है कि एक्सरसाइज से नहीं आते, एक्सरसाइज से भी आते हैं, वो सही से कर लेना। अब देखो do question bank of 2021 board exam, देखो पिछले, पिछले साल नहीं, इस साल ही 2021 के Board Exam, जो ट्वेल्थ का Board Exam होने वाला था, तो उस एग्जाम के लिए एक क्वेश्चन बैंक रिलीज किया गया था कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के तरीके से। तो उस क्वेश्चन, उस क्वेश्चन बैंक में बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन थे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, इंपॉर्टेंट डेरिवेशन थे, जो कि आपको Board Exam में इंपॉर्टेंट थे। तो उस क्वेश्चन बैंक को आप कर लो, ठीक है, उस क्वेश्चन बैंक को कर लो। मैं आ, मतलब आपको वो वेबसाइट के ऊपर, जो महाराष्ट्र बोर्ड का वेबसाइट है उसके ऊपर मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक भी आप सारा कर लोगे तो आप आराम से 90% से ऊपर आराम से जा पाओगे। लेकिन भाई इसको फॉलो करना है कि मेरे को पता है कि मैक्सिमम लोग इसको फॉलो करने से ही डरेंगे, तो यही करना है, क्योंकि देखो 3 महीने बचे हैं तो इसको ही फॉलो करना होगा आपको। इसको मतलब पूरे शेड्यूल को फॉलो करोगे तभी कुछ हो पाएगा, ठीक है। अब उसके बाद बात आती है कि टेक प्रॉपर स्लीप, सही से स्लीप लो, क्योंकि स्लीप इंपॉर्टेंट है। मिनिमम 7 आवर्स की तो आपको स्लीप लेनी पड़ेगी, मिनिमम बोल रहा हूँ मैं 7 आवर्स की, ठीक है, क्योंकि स्लीप इंपॉर्टेंट होती है। जो भी आप पढ़ोगे उसको दिमाग में सही से रखना है, ठीक है। स्लीप लो, टेंशन मत लो ज़्यादा कि मेरे पास अभी 3 महीने हैं, 3 महीने में किस तरह से करूँगा, आराम से करो। पेपर इतना देखो Board Exam का पेपर डिफिकल्ट नहीं होता, ठीक है, ठीक है, Board Exam के पेपर इतने डिफिकल्ट नहीं होते, आराम से कर लोगे तो हो जाएगा। सिर्फ कॉन्फिडेंट रहो कि मैं कर लूँगा, ऐसा मत सोचो कि भाई 3 महीने बचे हैं किस तरह से करूँ, टेंशन नहीं लेने का, ठीक है।
और ये सबसे इंपॉर्टेंट बात यार ये होता है, ये सबसे बहुत बड़ा डिस्ट्रैक्शन, अवॉइड सोशल मीडिया जितना हो सके तीन महीने के लिए, ती, सी, तीन महीने का बोल, तीन महीने के लिए बोल रहा हूँ, जब तक Board Exam नहीं होती ना तब तक के लिए सिर्फ अवॉइड कर लो, बाद में कर लेना, एक बार Board Exam हो गया ना ले ले, ले लेना, मतलब, अ, यूज़ करना सोशल मीडिया। अब जो बचा हुआ टाइम है उसमें सोशल मीडिया बिल्कुल यूज़ नहीं करना, क्योंकि सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्शन सोशल मीडिया है। अगर मतलब मैंने देखा है स्टूडेंट्स को जिनका जो स्क्रीन टाइम होता है, अब एक, अ, ऐप मतलब मोबाइल में जाके स्क्रीन टाइम का ऑप्शन हो सकता, ऑप्शन होता है वेब, डिजिटल वेबलिंग, उस तरह से उस वहाँ जाके देख लेना आपका स्क्रीन टाइम कितना है। एवरेज मैंने स्टूडेंट्स का देखा आठ से दस घंटे स्क्रीन टाइम है। स्क्रीन टाइम मतलब आठ से दस घंटे आपने मोबाइल चला है। तो वहाँ पर ऑप्शन रहता है कि मोबाइल का मतलब पाँच मिनट के बाद मेरे को ये ब-, बंद करना है, ये स्क्रीन टाइम लॉक कर लो कि मेरा इतना हो गया तो ऑफ कर दो मोबाइल, इस तरह से अगर कंट्रोल नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो ये मोबाइल ही सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्शन है, या फिर आप बोल सकते हो सोशल मीडिया। तो ये सब हो गया। अब बात आती है कि भाई इतना पीसीएमबी का तो हमको बता दिया है, आ, हाँ बायो का भी बता देता हूँ। देखो बायो का आप एक्सरसाइज के मैक्सिमम क्वेश्चन कर लेना और, आ, जो टेक्स्ट बुक का रीड अच्छी तरह से करो और मैक्स बाहर का और कुछ करने की जरूरत नहीं है, और क्वेश्चन बैंक करो। अब बात आती है कि इंग्लिश और मराठी या फिर हिंदी का क्या करें हम, तो उसके लिए, लिए video is already uploaded on this channel. ये जो junior college mh board है उस चैनल के ऊपर मैंने ऑलरेडी इंग्लिश और मराठी के लिए वीडियो अपलोड कर दिया है। अब क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखो वीडियो, पहले वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है। लाइक करने के बाद नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, क्योंकि ये वीडियो खत्म हो जाएगा बाद में, ठीक है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगा प्लेलिस्ट करके, उस प्लेलिस्ट के ऊपर क्लिक करने का। देखो मरा, मेरे strategy के वीडियोस हैं इंग्लिश और मराठी के ऊपर, अगर फिर भी नहीं मिलते तो क्या करो, Aniket Mane unacademy और इंग्लिश ऐसा डालो यूट्यूब के ऊपर सर्च में, या फिर Aniket Mane unacademy Marathi class 12th ऐसा डालो, वो आ जाएंगे आपके, ठीक है। अगर, अ, प्लेलिस्ट में नहीं मिलते तो ठीक है, इस तरह से सर्च करो Aniket Mane unacademy ऐसा डालो, ओके। सो ये सब था, अ, पूरा शेड्यूल इसका, एक बार सारे इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये सब मैंने strategy बता दी है आपको। अब आप बढ़ते हैं आगे। ये देखो Unacademy का एक प्रोग्राम है जिसका नाम है बग्स बाउंटी, जिसमें अपॉर्चुनिटी रहती है सभी लर्नर्स को इनअप्रोप्रिएट कंटेंट को रिपोर्ट करने की। अगर आपको वीडियो में कौन सा भी इनअप्रोप्रिएट कंटेंट देखने को मिलता है तो आप उसको सिंपली रिपोर्ट कर सकते हो। Be the first one to report particular issue, claim, claim your prize. जो फर्स्ट वन रहेगा जो कि पर्टिकुलर इशू को क्लेम करेगा उसको प्राइस दिया जाएगा, सिंपल है। और इनअप्रोप्रिएट कंटेंट को रिपोर्ट करने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फॉर्म की लिंक मिल जाएगी, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फॉर्म मिल जाएगा, अगर आपको कंटेंट इनअप्रोप्रिएट लगता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके फॉर्म को आप फिलअप कर सकते हो। अब क्या आता है एक, एक इंपॉर्टेंट बात, देखो ये टेलीग्राम चैनल है इस Unacademy के चैनल का, जो अपना Unacademy का ये चैनल है ना junior college mh board, तो junior college mh board का ये अपना टेलीग्राम ऑफिशियल चैनल है। इसके ऊपर आपको सारे updates मिलते रहेंगे, लेक्चर्स के, अ, सारे नोटिफिकेशन मिल जाएंगे, तो इसको ज्वाइन कर लेना क्योंकि आपका ही बेनिफिट हो जाएगा। यस, नेक्स्ट अब बात आती है Unacademy के सब्सक्रिप्शन फीचर्स के बारे में, ठीक है। अगर आप Unacademy का प्लस का सब्सक्रिप्शन लेंगे तो आपको बेनिफिट्स क्या मिलेंगे, तो ये है आपके Unacademy के प्लस के benefits. Learn live from comfort of your home, आप आपके घर से, घर के कंफर्ट से आराम से आप लेक्चर्स को देख सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है unlimited access to all courses. आपने एक बार सब्सक्रिप्शन ले लिया, मैंने बार बार बताया है, एक बार सब्सक्रिप्शन ले लिया तो जितने भी कोर्सेस होंगे उस बैच के लिए, मतलब आपके कैटेगरी में, उन सारे कोर्सेज का आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाएगा। कोर्सेज मतलब देखो क्रैश कोर्स होता है, लास्ट के महीने में होता है, उसके बाद होता है आपका फुल फुल टर्म सिलेबस, हाँ फुल टर्म, पहले टर्म का आपका क्रैश आपका कोर्स, ठीक है, टर्म टू का कोर्स, फुल सिलेबस कोर्स, इस तरह के बहुत सारे कोर्सेज होते हैं। तो उसके लिए आप सारे कोर्सेज के लिए एनरोल हो, हो पाओगे। और एक बात, कोड आपको एक यूज़ करना है, सब्सक्रिप्शन लेते समय आपको एक कोड पूछा जाता है, अगर आपको डिस्काउंट चाहिए तो कोड यूज़ करना पड़ता है, और कोई मतलब कौन ऐसा होगा जो डिस्काउंट नहीं चाहिए होगा, तो एक कोड होता है, वो अपना कोड है ATM10। ये देखो ये कोड है, इसको याद रखना क्योंकि ये ATM10 ये कोड है, क्यों वो कोड डालोगे तो आपको फ्लैट टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो इसको याद रखना, सिंपल कोड है यार, ATM10, इतना सिंपल कोड है, आराम से याद रहेगा, ठीक है, दिमाग में। Then आपको टॉप Educators के साथ आप इंडिया के टॉप एजुकेटर के साथ इस प्लेटफॉर्म के ऊपर आप पढ़ पाओगे। Then regular doubt clearing session रहेंगे, ठीक है, आपके जो भी डाउट्स है वहाँ पर क्लियर किए जाएंगे। Then जो सारा सिलेबस है वो आपको सही तरीके से कवर किया जाएगा, ये एक बेनिफिट है प्लस का। Then mentorship and guidance आपको प्रोवाइड करा किया जाएगा कि किस प्रकार से आपको प्रिपरेशन करनी है, ठीक है। आपको बचा हुआ इतना टाइम है, इस टाइप के वीडियोस आपको वहाँ पर भी मिल जाएंगे कि वीडियोस ने आपको इंटरेक्ट, देखो यहाँ पर जिस तरह से दिया है पेरेंट्स, टीचर्स, एजुकेटर और ये मेंटर्स, मेंटर्स, उस तरह से आपको मेंटरशिप एंड गाइडेंस प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। और जो स्टडी मटेरियल है वो आपको पीडीएफ फॉर्मेट में प्रोवाइड किया जाएगा, जो भी आपको पढ़ाएंगे उसका, और जो स्टडी मटेरियल होगा वो आपको पीडीएफ फॉर्मेट में प्रोवाइड किया जाएगा। और जो प्रैक्टिस टेस्ट रहेगा, जो आप आपने जो भी पढ़ा उस वो आपको आप प्रैक्टिस टेस्ट में आपका प्रैक्टिस कर सकते हो। Then live test series and mock test रहता है, ठीक है, उसमें आप अपना जो भी है प्रैक्टिस कर पाओगे और टेस्ट को दे पाओगे और उसको एनालाइज भी कर सकते हो, ठीक है ना। सिर्फ टेस्ट भी दे, दे टेस्ट के साथ उसको एनालाइज भी एनालाइज एनालिसिस करने का भी ऑप्शन होता है कि क्या कहाँ पर मिस्टेक हुआ है, कहाँ पर गलती हुआ है, ये सब। और बैचेस रहते हैं, बैच कोर्सेज रहते हैं, बहुत सारे बैचेस रहते हैं, मैंने ऑलरेडी बता दिया। एक बार ले लिया ना सब्सक्रिप्शन तो बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं, तो ले लो सब्सक्रिप्शन, ठीक है। प्लान्स क्या होंगे वो भी बता दूंगा, एक मिनट रुको। ये डेली प्रैक्टिस, साथ ही आपको डेली प्रैक्टिस सेशंस रहेंगे, वीकली मॉक टेस्ट रहेंगे हर वीक, ठीक है, मॉक टेस्ट, लाइव क्विजेस रहेंगे, क्विजेस तो बहुत पसंद है लोगों स्टूडेंट्स को। डेली में एमसीक्यूज रहेंगे आपके कॉन्सेप्ट को बिल्डअप करने के लिए, आपको पता है क्योंकि एमसीक्यू का फॉर्मेट रहता है जेई नीट सीईटी में, तो एमसीक्यू का फॉर्मेट तो वहाँ पर आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी और सब्जेक्टिव टेस्ट रहेंगे। यस, अब बात आती है कि ठीक है बहुत सारे बेनिफिट्स है, अगर हम सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो हमको मतलब कितना पे करना होगा, आ, कितने मंथ का अगर हम लेना चाहते हो तो देखो ये है आपके Unacademy के प्लस के आ, मतलब प्लान्स, Unacademy के सब्सक्रिप्शन के प्लान। अगर आप वन मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो एक महीने का तो दो हज़ार रुपये है, लेकिन वहाँ पर एक नीचे एक ऑप्शन होता है रेफरल कोड करके, ठीक है। यहाँ पर देखो जैसे आप A T M one zero एक कोड ये कोड डालोगे ना तो ये जो दो हज़ार का सब्सक्रिप्शन था एक महीने का वो आपको मिल जाएगा एक हज़ार आठ सौ में, फ्लैट टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। उस तरह से तीन महीने का जो सब्सक्रिप्शन है वो है पाँच हज़ार का, ठीक है, पाँच हज़ार का, ठीक है। ये one thousand six hundred sixty seven per month value है एक महीने की, तीन महीने का हो गया फाइव थाउजेंड। वो अगर आप आ, ये कोड डालोगे, कौन सा code, A T M, A T M one zero, कौन सा code, A T M one zero, ये कोड डालोगे तो पाँच हज़ार का आपको मिल जाएगा चार हज़ार पाँच सौ में, टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। देखो पाँच हज़ार के टेन परसेंट कितने होते हैं, पाँच सौ रुपये। सो पाँच हज़ार में से पाँच सौ गए अपने फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ये तो इतना सिंपल तो आपको लॉजिक आता होगा मैथ्स। तो सिक्स महीने का लोगे तो इतने को बढ़ेगा सात हज़ार दो सौ के अराउंड। तो उसी तरह से ट्वेल्व मंथ्स का एक साल का लोगे तो ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ है, ठीक है। ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ के अनुसार कितना हो गया आपका, और कोड यूज़ किया टेन परसेंट का डिस्काउंट मिला, A T M one zero code use किया तो आपको मिल जाएगा दस हज़ार आठ सौ में, ठीक है, दस हज़ार आठ सौ में मिल जाएगा। इस तरह से आपको ट्वेल्व, अगर बारह मंथ का महीने का लोगे, मतलब दो साल का, ट्वेल्व ट्वेंटी फोर मंथ्स का, दो ईयर्स का लोगे तो आपको ये मिलेगा ट्वेंटी थाउजेंड में। ट्वेंटी थाउजेंड में भी मैं डिस्काउंट दूंगा मेरी तरफ से। क्या कैसे मिलेगा आपको डिस्काउंट, अगर आप A T M one zero ये कोड यूज़ करोगे तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये जो दो ट्वेंटी थाउजेंड का सब्सक्रिप्शन था वो आपको अठारह हज़ार में मिल जाएगा, दो हज़ार रुपये आपके ऑफ हो जाएंगे, ठीक है। तो देखो कोड यूज़ करना है यार, सिंपली कोड यूज़ करना है A T M one zero, वहाँ पर एक ऑप्शन रहता है और प्रोसेस प्रोसेस टू पे के ऊपर क्लिक करना है, यस। और एक बात, ये बहुत बड़ी ऑफर है आपके लिए, ऑफर फॉर प्लस सब्सक्राइबर्स। तो अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो देखो आपके लिए ऑफर भी चल रही है। ऑफर क्या है, ये मेगा ऑफर है महाराष्ट्र बोर्ड के Class 9 से लेकर Class 12 तक के स्टूडेंट्स के लिए। आप नाइन्थ में हो, टेंथ में हो, इलेवंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, लेकिन महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स हो तो आपके लिए ऑफर है। अगर आप ट्वेल्व मंथ का मतलब एक साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको सिक्स मंथ का सब्सक्रिप्शन फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है, सिक्स मंथ्स का सब्सक्रिप्शन फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आप ट्वेंटी फोर मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको सिक्स महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है। तो ये बहुत बड़ी ऑफर है। और ये ऑफर लेकिन एक एक बात है कि एक ऑफर ये पहले हज़ार पहले थाउजेंड स्टूडेंट्स के लिए वैलिड है, ठीक है। मतलब पहले थाउजेंड सब्सक्राइबर्स होंगे जो पहले ये ऑफर लेंगे उनके लिए है, ठीक है। थाउजेंड के होने के बाद आपको ये ऑफर नहीं मिलेंगे। और फ्लैट टेन परसेंट का भी डिस्काउंट मिलेगा। कब मिलेगा मैंने बता दिया है, A T M one zero, क्या A T M one zero ये कोड यूज़ करोगे तभी आपको ये डिस्काउंट मिल जाएगा। एक बार मैं सही से लिखता हूँ, देखो A T M one zero ये कोड है अपना, उसको यूज़ कर लो और टेन परसेंट का डिस्काउंट ले लो।
अब ठीक है, अब देखो आपको पता है Unacademy के ऐप के ऊपर सारे जो लेक्चर्स होते हैं वो पेड नहीं होते, मतलब सारे पेजेस के मतलब लेक्चर्स के लिए आपको सब्सक्रिप्शन लेना नहीं पड़ता। Unacademy के ऐप के ऊपर फ्री के भी लेक्चर्स होते हैं, जैसे अभी यूट्यूब के ऊपर आप फ्री में देख रहे हो ना, उस तरह से Unacademy के ऐप के ऊपर फ्री के भी लेक्चर्स होते हैं, जिसको हम बोलते हैं स्पेशल क्लासेस। तो उन स्पेशल क्लासेस में क्या फीचर्स है उन स्पेशल क्लासेस के देख लो। तो ये है आपके Unacademy के फ्री के स्पेशल क्लास के फीचर्स। तो नंबर फर्स्ट आता है live real time interaction using chat and images. आप अपने एजुकेटर के साथ चैट चैट में इमेजेस वगैरह यूज करके चैट कर सकते हो, बात कर सकते हो, जो भी डाउट है वो क्लियर कर सकते हो। उसके बाद ask question using question tab, देखो वहाँ पर एक ऑप्शन रहता है क्वेश्चन टैब का, आपका जो भी क्वेश्चन है वो यहाँ पर टाइप करके लाइव क्लास में मेरे को सेंड कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर एक सेंड का ऑप्शन होता है, वहाँ पर सेंड कर सकते हो लाइव क्लास में। यूट्यूब के ऊपर तो आप क्वेश्चन का टाइप नहीं कर सकते हो, सेंड नहीं कर सकते, क्वेश्चन टैब नहीं रहता वहाँ पर, लेकिन स्पेशल क्लास में रहता है। साथ ही attach an image, attach an image करके ऑप्शन रहता है, वहाँ पर आप आपका जो भी क्वेश्चन का फोटो है वो निकाल कर मेरे को लाइव क्लास में सेंड कर सकते हो स्पेशल क्लास में। यूट्यूब के ऊपर हम सिर्फ चैट में बात कर सकते हैं लाइव चैट में, ठीक है, लेकिन स्पेशल क्लास में एक ऑप्शन रहता है, वहाँ से आप फोटो निकाल, मतलब फोटो जो भी क्वेश्चन का है वो सेंड कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद देखो लाइव पोल्स रहते हैं, ठीक है, लाइव पोल्स जैसे हम इंटरव्यूज में लेते हैं उस तरह से लाइव पोल्स रहते हैं, जबकि आपके मतलब एमसीक्यू एमसीक्यू के फॉर्मेट में, तो आपको पता ही होगा उसके बारे में। देन पोल लीडर बोर्ड रहता है, जो जिसने फास्ट आंसर दिया और सही आंसर दिया उसका नाम लीडर बोर्ड में आ जाता है, पोल्स में, लीडर बोर्ड में, और सर्टिफिकेट दिया जाता है, ई सर्टिफिकेट आपको अगर आप टॉप करते हो तो। यस, अब देखो upcoming batches for class eleventh, अगर आप Class 11 के स्टूडेंट्स हो तो आपके लिए बैचेस है देखो नए, तो फास्ट ट्रैक बैच है फिजिक्स और मैथ्स के लिए, जो कि मराठी में लेक्चर्स आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। तो ये टीचर्स लोग हैं जो आपको मराठी में लेक्चर्स प्रोवाइड कर रहे हैं। देन uh, मराठी में देखो Class 11 के लिए बैच है, फिजिक्स और मैथ्स के लिए वही बैच टाइप का है। और रिवीजन बैच है, रिवीजन बैच मतलब आपको बता दिया मैंने, रिवीजन बैच, क्रैश कोर्स का बैच, ऐसे बहुत सारे बैच रहते हैं। अगर आप सब्सक्राइब कर लोगे, सब्सक्रिप्शन ले लोगे एक बार प्लस का, तो ये सारे बैचेस मिल जाएंगे आपको। तो देखो ये सारे बैचेस हैं फिजिक्स मैथ्स के लिए, मराठी में लेक्चर्स आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। उसके बाद देखो Class 12 के हो तो ये बैचेस है, मराठी में लेक्चर्स होंगे फास्ट ट्रैक करके फिजिक्स के मैथ्स के लिए। सेम बैच मराठी में और रिवीजन बैच फिजिक्स मैथ्स के लिए है, ठीक है। सेम टीचर्स लोग फिजिक्स के लिए और मैथ्स के लिए मराठी में। ये देखो practice batch, yes, revision batch और ये फास्ट ट्रैक बैच। अब ये ये आप तो हमने देख लिया कि स्पेशल फीचर्स के बेनिफिट्स के ऑलरेडी हमने देख लिया है, ऑलरेडी देख लिया अभी, ठीक है। सो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करो ताकि अपने फ्रेंड्स, अपने आपके फ्रेंड्स को भी आ, कुछ Study Plan मिल सके, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए let's crack it and thank you.